हेलो दोस्तों, welcome to crack TET. I am Tanu Shukla. आज हम लोग CTET 2021 को टारगेट करके जो भी मैथ की पेडागॉजी कर रहे थे उसके Part-2 पर आज हम लोग पहुंच चुके हैं। हम लोगों ने कल के वीडियो में Part-1 किया था जिसमें कि हम लोगों ने 10 क्वेश्चंस को किए थे और हमारा ये जो math Pedagogy होगा वो हम हर वीडियो में हम 10 क्वेश्चन करेंगे और 200 प्लस MCQ हम लोग करने वाले हैं इसमें, ठीक है। और जो कि प्रीवियस ईयर का भी क्वेश्चन होगा और उसके अलावा प्रीवियस ईयर पर बेस्ड होगा, मतलब प्रीवियस ईयर में जैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं उसी पर बेस्ड नए नए क्वेश्चन भी मैं आपके सामने लेकर आऊँगी। और जो ये math Pedagogy का सेक्शन है 10 से 20 वीडियो में वो हमारा कंप्लीट होगा। और इसके साथ साथ <clears throat> 15 तारीख से हम लोग हिंदी पेडागॉजी की, इंग्लिश पेडागॉजी की और उसके साथ साथ एक कंटेंट पोर्शन भी मैं आपको दूंगी, ठीक है। तो आपका सिलेबस जो है वो बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी हम लोग एक एक चीज़ को पूरा करेंगे। सबसे पहले कि हम लोगों ने EVS Pedagogy को पूरा किया और अब EVS की सिर्फ दो वीडियोस बची, बची हैं जिसमें कि मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी, उसमें मैं क्वेश्चंस नहीं करवाऊंगी, बल्कि मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से जितने भी मैटर को निकाला है उसको मैं आपको, अ, एक, अ, मतलब एक कंक्लूड फॉर्म में दूंगी, जिसको कि आप अगर उस वीडियो को भी लास्ट टाइम में देखते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो अभी मैं उसको नहीं बना रही हूँ क्योंकि अभी मैं उसको, अम, जनवरी में बनाने वाली हूँ, ठीक है। और उसके बाद math Pedagogy का भी मैं क्वेश्चंस करा दूंगी। उसके बाद अब मैं एक कंक्लूड फॉर्म में एक से दो वीडियो बनाऊंगी, वो भी जनवरी में बनाऊंगी, आप लोगों के रिवीजन के लिए वो होगा वो। और उसके अलावा हम लोग हिंदी पेडागॉजी, इंग्लिश पेडागॉजी और सोशल के जितने भी पार्ट बचे हुए हैं उसको करेंगे। और EVS का जो कंटेंट पार्ट बचा है 15 नंबर का, हम लोग उसे भी बहुत जल्द करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन एक पार्ट कंप्लीट होगा तभी हम दूसरे पार्ट पे जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे, अ, सिलेबस ऐसे स्टार्ट हो गए हैं, अ, मतलब सोशल के भी सिलेबस स्टार्ट हो गए हैं जो भी अभी, अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाए हैं। तो मैं बहुत जल्द उन्हें भी पूरा करवाऊंगी। जब वो सब पूरे हो जाएंगे तभी हम कुछ नया स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग math Pedagogy को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि 2011 से लेके 2019 तक के क्वेश्चन इसमें होंगे। और, अ, मेनली ये प्राइमरी लेवल के लिए भी है और कुछ क्वेश्चन जो है वो, अ, अपर प्राइमरी में भी आपको मिल जाएंगे यहाँ से। लेकिन अभी, अभी जो मैंने स्टार्ट किया है वो प्राइमरी लेवल से लेकर किया है, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ पे प्राइमरी लेवल के ही होंगे। और जब अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आप लोगों को पता ही है कि ये math Pedagogy की सीरीज चल रही है, MCQ series चल रही है, जो कि प्रीवियस ईयर पर बेस्ड है। और मेरा नाम तनु शुक्ला है और दो हज़-, दो, दो सौ प्लस MCQ हम लोग करने वाले हैं। और ये आज का जो वीडियो है वो Part-2 है। तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। जो आज का पहला क्वेश्चन है कि आज का जो पहला क्वेश्चन है कि अंकिता 56 को, मतलब 56 का मतलब 56, ठीक है, 56 को, अ, 506 के रूप में और 25 को 205 के रूप में लिखती है। तो अंकिता की अधिगम बाधा क्या है और किस प्रकार शिक्षक उसकी सहायता कर सकते हैं? तो अंकिता की अधिगम बाधा क्या है, मतलब पाँच छप्पन को पा-, पचास और छः लिख रही है और 25 को ब-, 20 और 5 लिख रही है। तो अंकिता की जो अधिगम बाधा है वो क्या है? इस तरीके के क्वेश्चन आप देखेंगे प्रीवियस ईयर में बहुत ज़्यादा बार आए हुए हैं। तो ये जो स्थानीय मान का जो कॉन्सेप्ट होता है उसी से संबंधित होता है और ये वाले क्वेश्चन आपको मतलब डिजीज अलग अलग मिलेंगे, लेकिन इसके कॉन्सेप्ट जो है वो सेम मिलेंगे। तो इसे आप थोड़ा सा ठीक से इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन में से एक है। तो अंकिता ने स्थानीय मान की अवधारणा को ठीक से नहीं समझा, तो यहाँ पे आंसर तो यही बनेगा कि अंकिता ने स्थानीय मान की अवधारणा को ही ठीक से नहीं समझा, इसलिए वो छप्पन छप्पन को पचास और छः लिख रही है। मतलब सभी लोग बोलते हैं ना पचास और छः छप्पन, तो वो पचास को अलग लिख रही है और छः को अलग लिख रही है, जबकि वो टेंस और मतलब कि उसे <clears throat> ये कॉन्सेप्ट नहीं पता है कि पचास में जीरो हमें वहाँ नहीं लिखना है, बल्कि हमें वहाँ पे छः लिखना है, ठीक है। और पच्चीस को ये दो सौ पाँच लिख रही है तो वहाँ पे बीस और पाँच इस, इस, इस तरीके से वो बीस और पाँच इस तरीके से लिख रही है, मतलब कि उसे स्थानीय मान की कॉन्सेप्ट ही नहीं पता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन ही यहाँ पे सही हो जाएगा। और तो आप एलिमिनेट भी कर सकते हैं, अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा है तो मैं आपको एलिमिनेट करना भी बता, बताती हूँ कि आप कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं। कि अंकिता ने अभी तक सौ तक की गिनती नहीं सीखा है, तो उस गिनती गिनना नहीं सीखा है, तो गिनती गिनना अलग बात होती है, गिनती को लिखना अलग बात होती है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, छोटे छोटे में होते हैं, जो कि एक से सौ तक की गिनती बोल देते हैं लेकिन वो लिख नहीं पाते हैं, तो ये तो बात नहीं होगी। गिनती गिनना सीखना और लिखना सीखना अलग बात होती है। और उसके बाद अंकिता को लगता है कि वह कभी भी गणित का अध्ययन नहीं कर सकती, तो ये तो एकदम ही गलत बात है, क्योंकि हर बच्चे के अंदर पोटेंशियल होती है कुछ भी सीखने की, तो बच्चा कभी भी बुरा नहीं होता। तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी हमारा सही नहीं होगा। और अंकिता लापरवाह लड़की है, तो अंकिता लापरवाह लड़की है तो लड़की बच्चे कभी बुरे नहीं होते, तो ये, ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाते हैं। और यहाँ पे गिनती गिनना सीखने की बात हो रही है, गिनती यहाँ पे लड़की जो है वो लिख रही है, मतलब छप्पन को छप्पन को पाँच सौ छः लिख रही है, पच्चीस को दो सौ पाँच लिख रही है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि बच्चे का जो स्थानीय मान की जो अवधारणा है वही क्लियर नहीं है, ठीक है, ये ठीक है। यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन सही होगा। और आगे वाले वीडियोस में आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, और लेकिन आपको कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग वहाँ पे आंसर देना होगा। और आज का जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि कक्षा तीन में चतुर्थांश की संकल्पना समझाने के लिए अध्यापक को कौन से उचित अनुक्रम का अनुसरण करने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे कक्षा तीन की बात हो रही है और चतुर्थांश मतलब वन अपॉन फोर्थ, मतलब चतुर्थांश की आ, कोई भी मतलब ऑब्जेक्ट है उसके फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन की बात की जा रही है, मतलब चौथे भाग की बात की जा रही है। चतुर्थांश की संकल्पना को समझाने के लिए अध्यापक को उचित अनुक्रम, मतलब कि सबसे पहले कौन सा प्रोसेस लेना चाहिए, उसके बाद कौन सा, उसके बाद कौन सा, ठीक है। तो किसकी आवश्यकता है। पहला है कि चतुर्थांश के प्रतीक को श्यामपट्ट पर लिखना। तो पहली बात तो आपको ये है कि सबसे पहले सबसे पहले हम क्या चतुर्थांश के प्रतीक को श्यामपट्ट पर लिखेंगे? नहीं, हमें किसी भी, अगर यहाँ पे कोई और भी क्वेश्चन होता तो प्रतीक जो होता है, प्रतीक जो लिखना से हम भाग सिखा रहे हैं बच्चों को जो उसका प्रतीक होता है, गुणा सिखा रहे हैं जो उसका प्रतीक होता है, तो ये जो प्रतीक होता है उसे हमें सबसे लास्ट में लिखना होता है, ठीक है।
ये पहला प्रोसेस जो, ये पहला प्रोसेस हमारा कभी हो ही नहीं सकता प्रतीक को लिखना। तो पहले हम दो ऑप्शन को हम यहाँ से एलिमिनेट कर सकते हैं। ए ए गलत हो गया क्योंकि सबसे पहले यहाँ पे प्रतीक को लिखना ही बता रहा है और बी भी गलत हो गया यहाँ पे क्योंकि यहाँ पर भी प्रतीक को लिखने को सबसे सही बता रहा है, मतलब सबसे पहला स्टेप बता रहा है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। दूसरा है कि ठोस पदार्थ उसे चतुर्थांशों में बांटना। तो यहाँ पे अगर हमें ये, अगर हम यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं अपना आंसर तो हमें मिल जाएगा, लेकिन फिर भी हम आपको बता दें कि ठोस पदार्थ लेकर उसे चतुर्थांशों में बांटना, जैसे कि मैंने ये बाई चांस मैंने बच्चों को एक बॉल दिखाई और फिर उसको इस तरीके से बताया, इस चार भागों में मैंने उसे काट लिया। तो ठोस पदार्थ को लेके उसे चार भागों में बांट देना, ठीक है। कोई भी ठोस पदार्थ लेके वहाँ पे उसको हम चार भागों में, बराबर चार भागों में बांट देते हैं। तो ये जो मतलब ये हम बच्चों को मूर्त दिखा रहे हैं चीज़ों को, मूर्त से अमूर्त की ओर ये हमें इशारा कर रहा है कि ये जो है मूर्त चीज़ों को पहले हम बच्चों को दिखाएंगे, बच्चे उसे कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके बाद हम उसको एकदम लास्ट प्रोसेस जो होगा वो प्रतीक होगा। तो ये मूर्त से हम बच्चों को अमूर्त की ओर ले जा रहा है। तो यहाँ हमारा पहला जो स्टेप होगा वो बी होगा। सबसे पहले कोई भी मैथ का कॉन्सेप्ट अगर हम समझा रहे हैं तो वहाँ पे सबसे पहले हमें बच्चों को मूर्त चीज़ों से कॉन्सेप्ट को सिखाना होता है। ये बात आपको किसी भी क्वेश्चन में आप अप्लाई कर सकते हैं मैथ के पेडागॉजी में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन भी कट जाता है, यहाँ पे हमारा बी सी ऑप्शन हमें सही मिल जाता है, ठीक है, कि ठोस पदार्थ लेकर उसे चतुर्थांशों में बांटा, बांटना, मतलब कि कोई भी मूर्त सामान लेकर बच्चों को उसे बराबर चार भागों में हम उसे बांट कर दिखाएंगे कि ये चार भागों में बढ़ गया है। इसके बाद चतुर्थांशों को प्रदर्शित करने वाले चित्र को दिखाना, तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि चित्र ज़्यादा बेटर होगा या प्रतीक ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो चतुर्थांशों को प्रदर्शित करने वाला पहले हम चित्र दिखाएंगे और उसके बाद हम प्रतीक की तरफ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। तो ऐसे ये क्वेश्चन अब दोबारा नहीं आएगा, लेकिन इस तरीके से, इस तरीके के कॉन्सेप्ट पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार आए हैं और आने की संभावनाएं हमेशा रहती हैं। तो आपको प्रतीक को कभी भी पहले स्टेप में नहीं लेना है और उसके बाद जो ठोस पदार्थों से हम बच्चों को पढ़ाते हैं, ठोस पदार्थ के का एग्जाम्पल देके, वो हमेशा फर्स्ट स्टेप में आता है क्योंकि बच्चे उससे पहले अच्छे से चीज़ों को समझ पाते हैं। उसके बाद यही जो मूर्त से अमूर्त का जो कॉन्सेप्ट होता है वही यहाँ पे लग रहा है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। और मैथ को पढ़ाने का जो तरीका है, एक तरीका जो शिक्षण की विधि है वो मूर्त से अमूर्त भी होती है, ठीक है। तो आप इस तरीके से करेंगे क्वेश्चन को, और ऐसे क्वेश्चन मैं आपको बार बार दिखाती जाऊंगी कि ऐसे क्वेश्चन बार बार आ रहे हैं और आप इजीली उसका आंसर कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि आप एक समावेशी स्कूल में कक्षा के दृष्टिबाधित छात्रों की ज़रूरत को कैसे पूरा करेंगे। तो एक समावेशी स्कूल में, एक समावेशी स्कूल होगा और कक्षा के दृष्टिबाधित छात्रों को जो मतलब एक समावेशी स्कूल का मतलब क्या होता है, यह क्वेश्चन आप देखेंगे कि मैंने इसको कल भी कराया था, आज भी मैं इसको करा रही हूँ। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन है जो कि रिपीट किया गया क्वेश्चन है। तो एक समावेशी स्कूल का मतलब क्या होता है, जिसमें कि सामान्य बच्चों के साथ साथ विशिष्ट बच्चे भी शामिल होते हैं। विशिष्ट बच्चे में प्रतिभाशाली बच्चे भी आते हैं और मंदबुद्धि बच्चे भी आते हैं, कमज़ोर बच्चे भी आते हैं, मतलब जिस जितने भी टाइप के विशिष्ट बच्चे हो सकते हैं सारे बच्चे इसमें आएंगे। दृष्टिबाधित भी हो गया, कम सुनने वाले बच्चे भी हो गए, ठीक है, और जिनके बॉडी में प्रॉब्लम होती है वो भी हो गए, मतलब हर टाइप के बच्चे यहाँ पे आते हैं। <clears throat> तो आप यहाँ पे एक बच्चे के क्या उदाहरण यहाँ पे दिया गया है कि दृष्टिबाधित छात्रों की ज़रूरत को आप कैसे पूरा करेंगे।
तो वैकल्पिक शिक्षण विधि और संसाधनों का उपयोग करके उन्हें विशेष शिक्षक के पास भेजकर तो पहला हमारा ऑप्शन यहाँ पे यही सही हो जाएगा कि वैकल्पिक शिक्षण विधि और संसाधनों का उपयोग करेंगे। जो यहाँ पे हमें बच्चों को, बच्चों के लिए जैसे कि बच्चा कम देखने वाला है, दृष्टिबाधित है तो उसके लिए हम ऐसे चीज़ों को यूज़ करेंगे, उसे हम क्लास में आगे बैठाएँगे और उसके बाद उसके, उसको सुनने वाली चीज़ों पर ज़्यादा ज़ोर देंगे। मतलब उसको देखने में प्रॉब्लम है तो उसको आ, मतलब ऐसे जगह पे बैठाएँगे जिससे कि वो अच्छे से सुन सके और अगर मतलब उसको तो हल्का सा डिफेक्ट है कि पीछे बैठ रहा है तो उसे नहीं दिख रहा है, आगे बैठेगा तो उसे दिखेगा तो ये सब चीज़ें हम वहाँ पे वैकल्पिक शिक्षण विधि का हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं जिससे वो बच्चा भी समझ पाए और संसाधनों का उपयोग भी कर सकते हैं, ठीक है। और <clears throat> दूसरा है कि उन्हें विशेष शिक्षक के अब मैं आपको एलिमिनेट करना भी सिखा देती हूँ क्योंकि अगर जिस, जिसको आंसर नहीं पता है वो कि अदर ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी आंसर यहाँ पे निकाल सकता है कि उन्हें विशेष शिक्षक के पास भेजें तो उन्हें विशेष शिक्षक के उन्हें विशेष शिक्षक के पास भेजें तो ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि समावेशी स्कूल में कोई भी विशेष शिक्षक नहीं होता, सारे शिक्षक को मतलब हर हर शिक्षक जो होता है उसे इतना ट्रेंड किया जाता है कि वो सारे बच्चों को साथ लेकर चल सकता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ होगा नहीं और उन्हें अभ्यास के अतिरिक्त समय प्रदान करें तो ये भी बात नहीं है। सबसे बेटर ऑप्शन हमारा ए ही जा रहा है। और अगला है कि उन्हें उच्च प्राप्त उपकर्ताओं के साथ बैठने को कहेंगे, तो ये यहाँ पे उच्च और मंद की बात हो ही नहीं रही कि बच्चा पढ़ने में तेज़ है या बच्चा पढ़ने में कमज़ोर है, बल्कि यहाँ पे जो बच्चा है वो दृष्टि बाधित है, उसे देखने में प्रॉब्लम है, ना कि उसके मेंटल मेंटली उसे कोई प्रॉब्लम है, उसे देखने में प्रॉब्लम है। इसके लिए हम वैकल्पिक शिक्षण विधि का यूज़ करेंगे और जो भी रिसोर्स हो सकते हैं उसके सुविधा के लिए हम उसे प्रदान करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि गणित में निम्नलिखित में से कौन सा गणित में प्रश्न हल करने का कौशल है, ठीक है। गणित में प्रश्न हल करने का कौशल है, तो मैं आपको एक बार बता दूँ कि हर बार हमें आंसर पता हो ये ज़रूरी नहीं होता है, क्योंकि हर बार हमारे हिसाब से वहाँ पे आंसर भी नहीं होते, हमें क्वेश्चन की क्वेश्चन के ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें आंसर खोजने पड़ते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम क्वेश्चन के ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर ढूंढेंगे। आप बहुत विद्वान बनने की कोशिश यहाँ पे मत कीजिए, आप हमेशा एलिमिनेशन मेथड का यूज़ सबसे पहले करिए। उसके बाद अगर उससे नहीं आ, आ, अगर आपको पहली बात मैं आपको बता दूँ, अगर आपको क्वेश्चन का आंसर हंड्रेड परसेंट पता है तब तो आप अपने आंसर के साथ जाइए। अगर आपको लगता है कि हाँ ये क्वेश्चन का मुझे फिफ्टी फिफ्टी ही पता है या फिर कोई भी रीज़न लगता है कि मुझे नहीं पता है इसका आंसर, तो आप सबसे पहले कि ऑप्शंस को एलिमिनेट करिए। आप दो ऑप्शन को आराम से एलिमिनेट कर पाएंगे और उसके बाद आप दो ऑप्शन में लगता है कि हाँ फिर भी आप एलिमिनेट करना मैं आपको बार बार सिखा रही हूँ ताकि यहाँ एलिमिनेशन से काफ़ी काम हो जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे अगर दिखाऊँ तो गणित में निम्नलिखित में से कौन सा गणित में प्रश्न हल करने का कौशल है, तो आप अगर पहला देखें तो पहले पहली बात तो हम एलिमिनेट करते हैं। मैथ में रटना जो है वो सबसे गलत होता है, ठीक है। तो जहाँ पर रटना, कंठस्थ करना, स्मरण करना, मेमोराइजेशन, ये सब वर्ड आते हैं, पहले हम उसे निकाल देते हैं, ठीक है। तो गणित में प्रश्न हल करने का जो कौशल होता है वो रटना तो कभी नहीं होता। तो पहला तो यहाँ पे आ गया रटना, ये नहीं होगा, ठीक है।
दूसरे में रटना नहीं है, इसको छोड़ देते हैं। तीसरे में कंठस्थ करना, ये भी नहीं होगा। चौथे में कंठस्थ करना, ये भी नहीं होगा। हमारा आंसर निकल गया, बी होगा। अब हमें आंसर पता भी नहीं था, फिर भी आंसर हमें निकल गया। क्यों निकल गया? क्योंकि हमें पता है कि मैथ में रटना, मैथ हो या कोई भी सब्जेक्ट हो, वहाँ पे रटने को सबसे नेगेटिव माना गया है। लेकिन अदर सब्जेक्ट में आप थोड़ा बहुत तो इधर उधर रट भी सकते हैं, लेकिन मैथ में आप रट ही नहीं सकते। तो यहाँ पे यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन सही होगा कि विवेचन करना, वेरिएबल्स का प्रयोग करना, X Y Z A B C इसका प्रयोग करते हैं तो मैथ में ही करते हैं, और प्रतिरूप देखना। तो यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही है। आपको आंसर नहीं भी पता है फिर भी आप ऐसे एलिमिनेट करके आंसर अपना, मतलब मैक्सिमम क्वेश्चन के आप आंसर आराम से निकाल सकते हैं अगर आपको थोड़ी भी अंडरस्टैंडिंग है तो। अब देखिए अगला, <clears throat> एन सी एफ 2005 की सिफारिश के अनुसार प्राइमरी स्कूल गणित पाठ्यक्रम में होना चाहिए। प्राइमरी स्कूल के गणित पाठ्यक्रम में क्या होना चाहिए? प्रक्रियात्मक ज्ञान पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। प्रक्रियात्मक मतलब कि प्रोसीजरल नॉलेज पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, या फिर गणितीय अवधारणाओं को कठोरता। तो यहाँ पे पहली बात तो ये दे, देख लीजिए कि कठोरता शब्द जो है हमें यहाँ पे यूज़ नहीं करना, क्योंकि ये एक नेगेटिव सेंस देता है। आप इसे काटिए। गणितीय अवधारणा में कठोरता प्रदान करता है तो ये तो होगा ही नहीं। और बच्चों को उन्नत गणित के लिए तैयार करना तो ये भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हम प्राइमरी लेवल पे बच्चों में हैं, मतलब प्राइमरी लेवल की बात कर रहे हैं, और यहाँ पे बच्चों के हमें मतलब मेंटली डेवलप करना होता है, ना कि हम उन्हें आगे की गणित के लिए उन्नत करना होता है, ठीक है, ये भी नहीं होगा। तो सबसे आप अगर कोई भी कोई भी पेडागॉजी आप सॉल्व कर रहे हैं, अगर वहाँ पे रियल लाइफ, ठीक है, पॉजिटिव पूछ रहा है और वहाँ पे आपको रियल लाइफ मिल जाता है, रोज का रोज मतलब रोज़मर्रा के अनुभव मिल जाते हैं, चाहे वो मैथ हो, चाहे वो ई वी एस हो, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, तो आप उसे ही आंसर लेके जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही है। प्रोसीजरल ज्ञान जो होता है वो जो होता है वो बच्चों के लिए बच्चों के लिए मतलब प्राइमरी लेवल के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता। अगर हम थोड़ा सा अपर प्राइमरी में जाते तो हमें भी इंपॉर्टेंट हो सकता था, लेकिन हम यहाँ पे प्राइमरी लेवल की बात करें तो वहाँ पे ये इंपॉर्टेंट नहीं होगा। और बच्चों की रोज़मर्रा के अनुभव से संबंधित है, ठीक है। यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि अगर हम बच्चों को प्राइमरी स्कूल में गणित पाठ्यक्रम में आप अगर आपने अगर इंटर्नशिप किया होगा, अगर आप लोगों ने बच्चों को पढ़ाया होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे क्वेश्चंस किस तरीके से होते हैं कि आपके दादा, आपकी मामा, मतलब एक लड़की थी ऐसे ही, मतलब उन्हीं उसके रियल लाइफ से रिलेट करने की कोशिश की जाती है ताकि बच्चे उसे एक मतलब प्रोसीजर ना समझ के, एक स्कूल वर्क ना समझ के अपने रियल लाइफ से रिलेट करें और उसे समझ पाए। तो गणित हम लोग भी गणित बच्चों को कैसे पढ़ाते हैं, जोड़ घटाना गुणा भाग, क्या मतलब पाँच प्लस पाँच दस होता है, ऐसे ऐसे पढ़ाते नहीं पढ़ाते मतलब हमने हम इसे पढ़ाते हैं कि आपके कितने भाई हैं, पाँच भाई हैं, उसके कितने भाई हैं, मतलब इस तरीके से हम उसे उसके रोजगार रोज़मर्रा के लाइफ से उसे हम रिलेट करते हैं और उसके बाद सिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा कि बच्चों के रोजगार के अनुभव से संबंधित है। यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। और आप आपको अभी पेडागॉजी सॉल्व करते करते इतना तो समझ बन ही गया होगा कि जहाँ पे हमारा रियल लाइफ आता है वो सबसे बेटर आंसर होता है।
अगला है कि निम्नलिखित में से कौन प्रभावी गणित शिक्षण शास्त्र की विशेषता नहीं है, ठीक है। प्रभावी गणित शिक्षण शास्त्र की कौन सी विशेषता नहीं है, यहाँ पे हमें नेगेटिव की तरफ जाना है, ठीक है, नेगेटिव की तरफ जाना है। तो पहली बात तो आप यहाँ पे आराम से क्वेश्चन को खोज सकते हैं, नेगेटिव वर्ड यहाँ पे हमें ढूंढना है किस, किस क्वेश्चन में है, अगर आपको नहीं भी पता है तो भी, क्योंकि किसी को हर आंसर तो पता नहीं होता, बहुत लोगों की अंडरस्टैंडिंग होती है जो कि वो एलिमिनेट कर देते हैं और उनको आंसर मिल जाता है। आप लोगों की भी अभी तक मेरे ख्याल से ई वी एस की पेडागॉजी सॉल्व करते करते इतनी अंडरस्टैंडिंग तो बनी गई होगी कि आप एलिमिनेशन मेथड का आराम से यूज़ कर सकते हैं। पहला है कि एक नई अवधारणा को पेश करते समय सख्त नियमों का पालन करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सख्त सख्त नियम का पालन करना, कठोर नियम का पालन करना, तो ये जो होता है वो अपने आप में बहुत नेगेटिव होता है, क्योंकि मैथ में कोई भी अगर अगर यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन पहले सही हो जाएगा, मैं आपको बता बता रही हूँ कि मैथ में आप सभी मैथ पढ़ते हैं, आप सभी को पता होगा कि मैथ में कोई एक रूल नहीं होता कि आ, इसी रूल से हम सॉल्व करेंगे तभी आंसर आएगा, ठीक है। वो आगे की आ, आगे की क्लासेस में भी हम जाते हैं तो भी एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के कई रूल हो सकते हैं। तो मैथ में कोई सख्त नियम नहीं होता, कोई एक लॉन्ग प्रोसेस होता है तो कोई शॉर्ट होता है, तो मतलब इस तरीके से चीज़ें वहाँ पे होती है। अगर हम एक छोटा सा एग्जांपल लें, अगर हम फाइव और थ्री का गुणा करें तो भी पंद्रह आएगा और थ्री इंटू फाइव करें तो भी पंद्रह आएगा। तो कोई ऐसा रूल नहीं होता कि आ, हम एक ही रूल से चलेंगे और तभी हमारा आंसर आएगा, ठीक है। तो ये सख्त नियम का पालन मैथ नहीं करता है, तो पहला ही हमारा आंसर सही होगा, क्योंकि यहाँ पे विशेषता नहीं है कि बात पूछ रहा है, ठीक है। प्रभावी गणित शिक्षा शास्त्र की विशेषता कौन सी नहीं है, तो यही है कि एक नई अवधारणा को पेश करते समय सख्त नियम का पालन करना। कोई भी हम अगर हम नई अवधारणा, कोई भी नया कॉन्सेप्ट हम बच्चों को जैसे कि पढ़ा रहे हैं, उसके लिए कोई एक विशेष नियम लागू कर दे कि हाँ बस इसी नियम से वो सॉल्व हो सकता है, किसी अदर नियम से नहीं, तो ऐसी कोई बात होती नहीं है मैथ में, इसलिए हमारा पहला ऑप्शन ए सही होगा। और दूसरा है कि छात्रों की त्रुटियों पर फोकस करना। तो ये हो सकता है कि अगर मैं कोई नई अवधारणा यहाँ पे दे रही हूँ, बता रही हूँ और बच्चे मैक्सिमम गलतियाँ कहाँ पे कर रहे हैं, तो हमें मैं पहले मुझे ये देखना होगा कि बच्चे जो है वो, अगर मैं बच्चों को गुणा पढ़ा रही हूँ, गुणा के कॉन्सेप्ट को मतलब मल्टीप्लाई पढ़ा रही हूँ, तो बच्चे ज़्यादातर गलतियाँ कर कहाँ पे रहे हैं और उस गलतियों को मैं चेक करूँगी और उसके अलावा मैं उसे दूर करने की कोशिश करूँगी। तो छात्रों की त्रुटियों पर फोकस करना जो है वो एक पॉजिटिव पॉइंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन हमारा नहीं होगा। और अगला है कि रोज़मर्रा के अनुभव के साथ संबंध बनाना, तो ये तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट है, तो वो तो होगा ही नहीं। और अगला हो गया कि एकल और धारणा के लिए विभिन्न शिक्षण अधिगम नीतियों का पालन करना। एकल और धारणा के लिए, तो ये भी एकल अवधारणा, अवधारणा और, और नहीं होगा यहाँ पे, अवधारणा होगा, कॉन्सेप्ट की बात हो रही है। एकल अवधारणा के लिए विभिन्न शिक्षण नीतियों का उपयोग करना, मतलब यहाँ पे ये कह रहा है कि किसी एक कॉन्सेप्ट को हमें पढ़ाने के लिए अलग-अलग शिक्षण विधि का उपयोग करना, तो ये भी सही होगा अपने आप में, क्योंकि हर टाइप के बच्चे वहाँ पे बैठे हुए हैं, किसी को किसी मेथड से समझ में आ रहा है, किसी को दूसरे मेथड से समझ में आ रहा है, क्योंकि हम समावेशी क्लासरूम को लेकर चलते हैं।
तो किसी एक अवधारणा को बताने के लिए हम दो से तीन विधि का अगर यूज़ कर रहे हैं तो वो भी मतलब अपने आप में एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट है। तो यहाँ पे ये आंसर भी हमारा नहीं होगा, यहाँ पे हमारा सिर्फ ए आंसर बनेगा जो कि सख्त नियम का पालन करना कभी भी प्रभावी शिक्षण में उपयोगी नहीं होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से किस अक्षर में समरूपता की क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों रेखाएं हैं। ठीक है, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों रेखाएं किसमें हैं? समरूपता में। एक्स हो गया, सी हो गया, वाई हो गया और ए हो गया। तो आपको पता है कि क्षैतिज लाइन का मतलब ये होता है, ठीक है, जिसे कि हॉरिजॉन्टल बोलते हैं, और ऊर्ध्वाधर लाइन का मतलब होता है ये, जिसे कि <clears throat> वर्टिकल बोलते हैं। तो आप देख सकते हैं किसमें है ये, सी तो सी में तो है ही नहीं, ठीक है, इसमें किसी में नहीं है, सिर्फ यहाँ पे ए एक्स में है, एक्स ऐसे है। अगर हम एक्स को थोड़ा सा पलटे तो ये ऐसे हो जाएगा, और इस वाले लाइन को थोड़ा सा अगर हम इसको पलटेंगे तो ऐसे बनेगा, और मतलब थोड़ा सा घुमाएंगे, और इसको अगर हम घुमाएंगे तो ऐसे बनेगा। तो दोनों रेखाएँ किसमें, एक ये मतलब एक रीजनिंग टाइप से क्वेश्चन ही है ये। तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन जो है वो इसमें ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज दोनों रेखाएँ हैं, तो ये क्षैतिज रेखा होती है और ये ऊर्ध्वाधर रेखा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बन गया। अगला क्वेश्चन है कि गणित में सीखने के परिणाम विकसित होते हैं। विभिन्न शैक्षिक सर्वेक्षण में बच्चों की उपलब्धि बढ़ाने के लिए सीखने के परिणाम, ठीक है, गणित में सीखने के जो परिणाम होते हैं वो कैसे विकसित होते हैं कि विभिन्न शैक्षिक सर्वेक्षण में बच्चों की उपलब्धि बढ़ाने के लिए, पहला ये पॉजिटिव शैक्षिक सर्वेक्षण के लिए, सर्वेक्षण के लिए कि मतलब कि सर्वेक्षण करने के लिए, तो ये मुझे उतना पॉजिटिव पॉइंट लग नहीं रहा है। अभी और देखते हैं कि इससे बेटर कोई पॉइंट अगर हमें मिलता है तो। बच्चों के द्वारा हासिल की जाने वाली कक्षावार दक्षता और कौशल को हासिल करने के लिए, तो ये तो उससे ज़्यादा बेटर है। अगला है कि बच्चों को साल के अंत की परीक्षा के लिए तैयार करने के लिए, तो ये प्राइमरी लेवल में गणित शिक्षा, गणित में सीखने का परिणाम नहीं होता है, तो ये तो एकदम ही नहीं है। और ऐसे कि बच्चों को गणना के लिए छोटे कदम उठाए जा सके, तो ये भी नहीं है कि बच्चों की गणना के लिए छोटे छोटे कदम उठाए जा सके, तो ये भी नहीं है। और पहला भी नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे सर्वेक्षण की बात की जा रही है, जैसे कि जो शैक्षिक सर्वेक्षण होते हैं कि इस एरिया में कितने लोग पढ़े लिखे हैं, क्या क्या पढ़े लिखे हैं, तो इस सर्वेक्षण के लिए बच्चों में बच्चों को गणित नहीं पढ़ाया जाता, बल्कि बच्चों में मेंटल एबिलिटी को डेवलप करने के लिए गणित पढ़ाया जाता है, तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा कि बच्चों के द्वारा हासिल की जाने वाली कक्षावार दक्षता और कौशल को हासिल करने के लिए, मतलब कि बच्चे जो है बच्चे जो है क्लास वन में, क्लास टू में, क्लास थ्री में, मतलब कक्षावार का मतलब क्या हुआ, क्लास वन क्लास टू, मतलब जिस कक्षा में वो बढ़ते जा रहे हैं आगे, तो उस कक्षा में जितनी भी न्यूनतम अधिकतम स्तर है उतना वो प्राप्त कर पा रहे हैं कि नहीं, तो कक्षावार दक्षता को हासिल करने और कौशल को विकसित करने के लिए, ठीक है, और कौशलों को विकसित करने के लिए कि मतलब वो जिस क्लास में जा रहे हैं उस क्लास के लेवल का उन्हें आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो ये बात परिणाम होते हैं, ठीक है। तो गणित में सीखने के जो परिणाम होते हैं वो यही होगा कि बच्चों के द्वारा हासिल की जाने वाली कक्षावार दक्षता और कौशल को हासिल करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सी एक गतिविधि है, ठीक है, कौन सी एक गतिविधि है, ठीक है, यहाँ पे आपको देखना है एक्टिविटी जो है, तो राइम्स के रूप में गिनती करते हुए बच्चे, मतलब कि मैंने राइम्स मतलब राइम्स के रूप में गिनती करते हुए, राइम्स का मतलब जो लास्ट के वर्ड जो है मैच करते हैं, जैसे खाता पीता, इस तरीके से राइम्स जो राइम्स होते हैं, तो राइम्स के रूप में गिनती करते हुए बच्चे, तो जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि <clears throat> स्कूल स्कूल वगैरह में जब स्कूल मतलब प्रार्थना होता है प्राइमरी स्कूल में, तो वहाँ पर भी गिनती पहाड़े करवाए जाते हैं और लास्ट में भी मतलब छुट्टी के समय भी गिनती पहाड़े करवाए जाते हैं। तो ये राइम्स के रूप में गिनती करवाना मतलब एक ये एक्टिविटी नहीं होती है, ठीक है, एक एक्टिविटी नहीं होती है ये, तो ये तो नहीं होगा। सबसे बेटर एक्टिविटी हमें यहाँ पे खोज करना है। ब्लैक बोर्ड से नकल करते हुए बच्चे, तो ये भी एक्टिविटी नहीं होती है। और शिक्षक समझाते हैं कि कैसे करना है, तो ये भी एक्टिविटी नहीं होती है, बल्कि खोज में जो लगे हुए बच्चे होते हैं वो एक्टिविटी कर रहे हैं, ठीक है। तो एक्टिविटी एक्टिविटी का मतलब ये है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि सबसे बेटर मतलब जो बच्चे जिसमें कि इंगेज है, बच्चे जिनमें बच्चे जिनमें ज़्यादा इंगेज है, तो वही एक्टिविटी है यहाँ पे। यहाँ पे सी है कि खोज में लगे हुए जो बच्चे हैं, यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि एक बच्चे से पूछने पर पर क्षेत्र क्या है, उसने उसकी लंबाई और चौड़ाई का जवाब दिया, ठीक है। क्षेत्रफल पूछा गया, ठीक है, यहाँ पे क्षेत्र लिखा गया है, यहाँ पे क्षेत्रफल पूरा होगा एरिया, ठीक है। एक बच्चे से पूछा गया कि एरिया क्या होगा, क्षेत्रफल क्या होगा, तो उसने लंबाई और चौड़ाई का जवाब दिया। क्षेत्र की अवधारणा और बच्चों की समझ के बारे में, क्षेत्रफल की अवधारणा और बच्चों की समझ के बारे में आप क्या कहेंगे? आपको बताइए कि area equal to L into B, L into B होता है, मतलब लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, ठीक है। तो एरिया क्षेत्रफल बराबर लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है एक बच्चे से कि क्षेत्र क्षेत्रफल क्या होता है, तो उसने लंबाई और चौड़ाई का जवाब दिया। और बच्चे की समझ के बारे में आप क्या कहेंगी कि बच्चों ने आयत के क्षेत्र का उपयोग किसी भी बंद बंद आकार के क्षेत्र के सामान्य विचार के रूप में किया था, या फिर बच्चे का यह कहना सही है कि उसकी उसकी लंबाई और चौड़ाई है, या फिर बच्चा क्षेत्र और परिधि की अवधारणा के बीच भ्रमित है, तो ये तो है ही नहीं, क्योंकि उसने सही बताया था वो। बच्चे को क्षेत्र की अवधारणा के बारे में कोई जानकारी नहीं, ये भी नहीं है। आप फंसेंगे दो क्वेश्चन में, लेकिन आपको ज़्यादा आप यहाँ पे दो ऑप्शन में फंस सकते हैं, क्योंकि बच्चे ने लंबाई चौड़ाई तो बताया, ठीक है, बच्चे ने लंबाई चौड़ाई तो बताया और ठीक है, लेकिन लेकिन आप फंसेंगे इसी दो दो ऑप्शन में। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि जो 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 ऑप्शन ज़्यादा ब्रॉड चीज़ों को ले रहा है, ज़्यादा बड़ी चीज़ों को कवर कर रहा है, वही ऑप्शन CTET में हमेशा सही माना जाता है नाइन्टी परसेंट केसेस में। तो यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन है कि ऑप्शन है कि बच्चा मतलब यह कहने में सही है कि उसकी लंबाई चौड़ाई है, तो ये नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर पहला ऑप्शन अगर आप देखेंगे, मतलब पहले ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये ऑप्शन यहाँ पे उतना ब्रॉड चीज़ों को ले नहीं रहा है। पहला ऑप्शन को अगर आप देखेंगे, यहाँ पे पहला ऑप्शन ही सही होगा कि बच्चे ने आयत के क्षेत्र का उपयोग किसी भी बंद आकार के क्षेत्र के सामान्य विचार के रूप में किया था। मतलब कि जो एरिया का जो मतलब यहाँ पे अगर हम एरिया के एरिया का अगर फार्मूला देखेंगे, आयत के एरिया का फार्मूला तो लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, यही होता है। तो उसने मतलब आयत के बारे में ऐसा पढ़ा और उसने मतलब आयत के क्षेत्र का उपयोग किसी भी बंद आकृति के क्षेत्र के सामान्य विचार के रूप में कर लिया। मतलब उसने समझ लिया कि कोई भी बंद आकृति है, वैसे इस वैसे स्क्वायर है, उसमें भी हम लंबाई इंटू चौड़ाई लगा सकते हैं। मतलब कोई भी बंद आकृति है, अगर उसका क्षेत्रफल पूछा जाएगा तो हम उसे लंबाई इंटू चौड़ाई कह सकते हैं। तो बच्चे ने मतलब ये ब्रॉड सेंस में इसको यूज़ किया है, इस परिभाषा को। तो यहाँ पे बच्चे ने आयत के क्षेत्र का उपयोग किसी भी बंद आकार के क्षेत्र के सामान्य विचार के रूप में किया है। अगर आप पेडागॉजी के क्वेश्चन को सॉल्व करके नहीं जाते हैं तो आप बी ऑप्शन को सही लगाएंगे, लेकिन आप पेडागॉजी के क्वेश्चन को सॉल्व करके जाते हैं तो आपका डेफिनेटली ये क्वेश्चन जो है वो सही होगा और ये ऑप्शन आप लगा कर आएंगे जहाँ पर ज़्यादा ब्रॉडर एरिया को कवर कर रहा हो क्वेश्चन, आप उसे सही आंसर मानेंगे, ठीक है। और यहाँ पे बिल्कुल सही भी कह रहा है कि क्योंकि अगर तो आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं और अब कल के वीडियो में हमारा Part-3 आएगा और ऐसे हम लोग मैथ की पेडागॉजी के साथ साथ बहुत जल्द हिंदी की पेडागॉजी भी लाने वाले हैं, जो कि मतलब तीन चार वीडियो मैंने बनाया भी था, अब उसे हम लोग जल्दी से कवर करेंगे। और आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं। और अगर आप लोगों को लगता है कि हमारे चैनल से आपको यूज़फुल कंटेंट मिल सकते हैं तो आप हमारे वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you so much.